और क्या हाल चाल भाई लोग, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पाँच या छः, मतलब कि जितनी भी हो, ऐसी चीज़ों के बारे में जो आपको अपने smartphone के साथ नहीं करनी चाहिए, उस पर ज़्यादती नहीं करनी चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं उन सारी चीज़ों के बारे में नहीं बताऊंगा जो सभी लोग बताते हैं, मैं थोड़ा सा अलग चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो आपको लगेंगे कि हाँ थोड़ा सा कंटेंट अलग है और हाँ ये सारी चीज़ें हमें अपने smartphone के साथ नहीं करनी चाहिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है कि अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम हो या आप इस वीडियो में कोई इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो आप मुझे comment बॉक्स में बता सकते हैं, ताकि मैं अपने वीडियो को कंटिन्यूसली इंप्रूव कर सकूं और जब आपका फीडबैक मुझे मिलेगा तो मुझे एक बेटर वे मिलेगा कि मैं अपने कंटेंट को कैसे इम्प्रूव कर सकूं और आपको उसे प्रोवाइड कर सकूं। अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो यहाँ पर हम बात करने वाले थे पांच ऐसी चीज़ों के बारे में जो आपको अपने smartphone के साथ नहीं करनी चाहिए। तो यहाँ सबसे पहली चीज़ है जो आपको अपने smartphone के साथ नहीं करनी चाहिए वो है कि आपको अपने चेस्ट पॉकेट में कभी भी अपने smartphone को नहीं रखना चाहिए।
तो यहाँ पर जो सब
अब देखिए, चेस्ट पॉकेट में ना रखने के दो रीजन्स हैं। पहला, मान लीजिए कि आप कभी झुकें, मतलब कि थोड़े से झुक गए तो आपका smartphone गिर के फूट सकता है। दूसरा कि ये जो है आपके smartphone की हेल्थ इशू हो सकती है, यानी कि आपका एक हेल्थ इशू हो सकता है। बहुत सारे रिसर्चेस में पाया गया कि जो लोग अपने smartphone को चेस्ट वाले पॉकेट में रखते हैं वहाँ पर उन्हें हार्ट के डिजीज़ आने के ज़्यादातर चांसेस होते हैं। तो अगर आपको अपने smartphone को रखना ही है तो अपने जो है नीचे वाले पॉकेट यानी कि जीन्स के पॉकेट में रखिए, आप अपने चेस्ट के पॉकेट में ना रखें तो आपके लिए अच्छा होगा। यहाँ पर जो अगली चीज़ है वो है आपको पब्लिक वाईफाई के बारे में। आपको कभी भी पब्लिक वाईफाई का यूज नहीं करना चाहिए। अब क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि पब्लिक वाईफाई जो है नॉर्मल वाईफाई से ज़्यादा खतरनाक होते हैं, ये आपके डेटा को ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या होता है कि जब आप नॉर्मल अपने घर में वाईफाई यूज करते हैं तो आपको एक प्राइवेट कनेक्शन मिलता है जो सिर्फ आपके ही नेटवर्क से कनेक्टेड है, यानी कि आपके नॉन नेटवर्क से कनेक्टेड हैं। लेकिन जब आप पब्लिक वाईफाई का यूज करते हैं तो आप उसके पास डेटा सेंड करते हैं और वो डेटा दूसरे वाईफाई जो यूज कर रहे हैं, मान लीजिए कि एक और पर्सन वाईफाई यूज कर रहा है, हो सकता है वो एक हैकर हो और वो आपका डेटा वाईफाई के थ्रू चुरा सकता है। तो अगर आप पब्लिक वाईफाई का यूज करते हैं तो आप जो है अगर बहुत ज़्यादा नेसेसरी हो तभी पब्लिक वाईफाई का यूज करें, अन्यथा आपको पब्लिक वाईफाई का यूज नहीं करनी चाहिए। अब जो यहाँ पर अगली चीज़ है जो आपको अपने smartphone के साथ नहीं करनी चाहिए वो है कि जब आप मॉइस्चर में हो, यानी कि जब आपका smartphone मॉइस्चर में हो तो आपको कभी भी हेडफोन जैक या चार्जर को नहीं प्लग करना चाहिए। इससे आपके smartphone की वारंटी ख़त्म हो सकती है। देखिए होगा क्या कि मान लीजिए कि जब भी आपने बारिश वारिश में से या कहीं मॉइस्चर में से अपने smartphone को लाया और आपने उसे चार्ज लगा दिया और हो सकता है कि उसमें मॉइस्चर घुस गया हो और आपको शॉर्ट सर्किट हो, अब देखिए, जब आप बनवाने जाएंगे अपने smartphone को सर्विस सेंटर में तो उसकी वारंटी ख़त्म होगी, क्योंकि यहाँ पर smartphone में ऐसे ऐसे साइंस नज़र आते हैं। जब आपका smartphone कहीं पानी वानी में गिर जाता है, मॉइस्चर वॉइस्चर में गिर जाता है, तो वहाँ पर उस smartphone में बहुत सारे ऐसे साइंस नज़र आ जाते हैं जो कि विजिबल हो जाते हैं बाद में, जो कि मॉइस्चर यानी कि पानी में भीगने के पहले विजिबल नहीं थे। तो अगर आपको smartphone को चलाना ही है तो उस मॉइस्चर को थोड़ा सा बाद चलाइए और उसे चार्ज तो अभी बिल्कुल ना करें, क्योंकि जब आप चार्ज करते हैं तो हो सकता है कि आपके smartphone में शॉर्ट सर्किट हो जाए और आपके smartphone की वारंटी ख़त्म हो जाए। अब यहाँ पर जो अगली चीज़ जो आपको अपने smartphone के साथ नहीं करनी चाहिए वो है कि आपको रिसेंट ऐप्स को कभी भी क्लियर नहीं करनी चाहिए। हमारी एक नॉर्मल आदत होती है कि जब भी हम अपने smartphone को यूज करते हैं तो हम बार बार रिसेंट ऐप्स में जाते हैं और क्लीन करते हैं, लेकिन ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब आपको मान लीजिए कि आपने व्हाट्सएप को बंद किया और रिसेंट ऐप से उसको क्लोज कर दिया, अब फिर से आपको व्हाट्सएप को खोलना है, तो मान लीजिए कि फिर से आपने ऐप ड्रॉइड में गए और व्हाट्सएप को खोला, तो वो उतना ही एनर्जी लेगा जितना आपने पहले उसे दिया था व्हाट्सएप को खोलने के लिए। तो अगर मान लीजिए कि वो रिसेंट ऐप्स में होगा तो वो आपका व्हाट्सएप का जो एप्लीकेशन है वो जल्दी खुल पाएगा और वो कम एनर्जी लेगा। तो अगर आप रिसेंट ऐप्स को बार-बार क्लोज करते हैं तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, आपको रिसेंट ऐप को क्लोज करना चाहिए जब आपको लगे कि सारी ऐप्स हैवी हो रही हैं और बैकग्राउंड में रन कर रही हैं, तो आपको इसे क्लोज कर देना चाहिए। लेकिन जब आप नॉर्मल कंडीशंस में हो तो आपको अपने रिसेंट ऐप्स को क्लियर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो अगली चीज़ है जो आपको अपने smartphone के साथ कभी नहीं करनी चाहिए वो है कि आपको बैटरी सेवर क्लीनर की एप्लीकेशंस कभी नहीं यूज करनी चाहिए। होता क्या है कि जब भी आप बैटरी सेवर या क्लीनर की एप्लीकेशंस यूज करते हैं तो नॉर्मली जो है आपके smartphone में तो पहले ही से बैटरी सेवर मिलता है जो कि आपके smartphone के लिए सफिशिएंट है, लेकिन जब कोई आप बैटरी सेवर एक्सटर्नल इंस्टॉल कर लेते हैं तो वो आपके smartphone के बैटरी पर ज़्यादा प्रेशर डालता है और उससे ज़्यादा सर्विसेज जो है एक्सटेंड करने की कोशिश करता है। इसमें आपका क्या हो सकता है कि बैटरी ख़राब हो सकता है। वही हाल होगा क्लीनर्स का। क्लीनर्स जब भी आप यूज करेंगे तो at the end of the day आपका लॉन्ग टर्म में जो smartphone है, आपका भले ही शॉर्ट टर्म में वो बहुत ज़्यादा smartphone फास्ट हो जाए, लेकिन जब आप लॉन्ग टर्म में अपने smartphone की यूज करेंगे तो वो आपका smartphone बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाएगा और बहुत ही एक बेकार परफॉर्मेंस देगा। तो अगर आप किसी भी बैटरी सेवर या क्लीनर का यूज करते हैं तो आज ही उसको अनइंस्टॉल कर दें और बैटरी सेवर और क्लीनर का यूज ना करें। तो दोस्तों बताइए कि इस वीडियो, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो कल इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। मैं मिलता हूं आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you and bye bye.